दावा स्टाइल चिकन करी चलिए बनाना शुरू करते हैं चिकन करी और उससे पहले उसका चिकन मसाला सबसे पहले मैं डालूंगा इसके अंदर एक चमच साबो धनिया आदा चमच जीरा एक चमच काडी मिरच एक मोटी इलाइची ठेसे साथ छोटी इलाइची छे से साथ दूंगा उसको पीस् लूँगा यह मसाले मेरे घर हो गये है उतना आपके हाथ में यह गरम नहां लगे और मसाला आप इजी ही पकड़ सके बस हमें इतना ही गरम करना है और अब मैं इसको पीस लूँगा अब डूल itinenuna आशे सबसे पहले इसको जलाएंगे जिलाने का मतलब है कि इसके अंदर जो भी इसकी धांस है वो उसको खतम करेंगे और फिर हम इसके अंदर इसको तलका मारेंगे यह देखिए अब हमारा जो तेल हो जल चुका है यहां तक मैंने डाला था और वो सूखे कहां तक नीचे तक हो चला गया है इसका मतलब हमारा तेल जो है और इसमें डालूंगा मैं यह साबुज दीरा इसके अंदर डालूंगा मैं यह चौप प्याज और अब मैं इन प्याज को थोड़ा बूनूंगा यह मैंने तीन प्याज नी हैं अप्रोक्सिमेटली 1,500 ग्राम अब इस स्टेज पे मैं थोड़ा सा पिसावा प्याज भी डालूंगा और अब इसको मैं अच्छी तरह बूनूंगा प्याज को इस स्टेज में जब प्याज हमारा इतना भून जाए हम मैं इसमें डालूंगा मोटी लाइची छोटी लाइची लॉंग दालचीनी और जावितरी और यह के तेज पत्ता यह देखिए अब हमारा मसारा तकरीबन 80 परसेंट हो चुका है अब मैं इसके अंदर डालूंगा कुछ खड़े कुछ मसाले जिसमें है यह धनिया पाउडर यह हल्दी पाउडर और यह जीरा पाउडर और साथ में ही मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगा ताकि हमार यह मसाले जो है वह जलेना इस स्टेज पर मैं इसमें डाल दूंगा चिकन है मैंने एक चिकन लिया है 800 ग्राम का और अब मैं इसको चिकन को अच्छी तरह बूंगा इसके साथ यह हमारा चिकन और हमारा मसाला दोनों भूं चुका है मैंने इसमें थोड़े से कॉंटिटी बढ़ा दी है चिकन की और अब मैं इसके अंदर डालूंगा यह जिंजर गालिक पेस्ट मैं मिराया का यूज करता हूं परसनली क्योंकि यह जो जिंजर गालिक पेस्ट है अपन और इसमें आपको ज्यादा मेहनत करने की बिशुरती है आपको इसली मार्गेट में अवेलिबल हो जाएगा इस इस कॉल्ड अ मिराया M-I-R-I-Y-A और ना ही इसके अंदर कोई प्रेजर्वेटिव है ना ही इसके अंदर कुछ और ऐसी चीज मिली हुई है जिससे की आपको हामफुल हो और पूरा कॉस्ट एफेक्टिव है अब मैं इसमे डालूंगा ट्रमेटो प्यूरी यह फ्रेश ट्रमेटो प्यूरी है और अब इसको अच्छी तरह बूनेंगे आप चाहें तो इसमें कर्ड का भी यूज कर सकते हैं बट मैं जो है नॉर्मली चिकन करी के अंदर कर्ड का यूज नहीं करता हूं अब मैं इसके अंदर डाल रहा हूं यह लाल मिर्च और एक कलर के लिए थोड़ी सी देगी मिरच जैसे मेरी यादा था आपको बताया हमेशा ये भूनते टाइम में थोड़ा धनिया पौरे डाल रहा हूँ थोड़ा अधरक कल अच्छा और थोड़ी सी चॉप ग्रीन चिली इससे क्या होता है कि इसकी फ्लेवरिंग और ज्यादा अच्छी हो जाती है अब आप देख सकते है कि क्या कलर क्या हो गया करी का नमक अकॉर्डिंग टेस्ट ये अब हमारा चिकन भी भून चुका है और हमारा मसाला भी भून चुका है अब मैं इसमें डालूंगा पानी अब मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया है इससे बॉइलाना चालू हो गया है अब ही मैं इसके अंदर डालूंगा एक कसूरी मेथी कसूरी मेथी के अपना ही यूनिक फ्लेवर होता है जो कि खाने के टेस्ट को और जाधा बढ़ाती है और अब यह जाएगा हमारा चिकन का जो मसाला मैंने बनाया था यह देखिए हमारी जो चिकन करी है और रेडी हो चुकी है ना में से च्छानने की जुरत है और ना ही किसी और चीज की जुरत है खाली तंदूरी रोटी और यह चिकन करी चलिए मैं इसको अब डिश आउट करता हूं साथनक गार्नेश में ऊपर थोड़ा सा धनिया और अद्रक का लच्छा यह दैट मिन्स कोरियांडर और जिंजर जूलियंस नाओ यू कन एंजोए जो चिकन करी तंदूरी रोटी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजे सब्सक्राइब क यह थे थीजे थीजे थैंक यू